नमस्ते माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और बहुत खुश होंगे। ईश्वर की कृपा से मैं भी बहुत खुश हूँ। और आज देखो मैं मार्केट से क्या लेके आई हूँ, ये है बेल। जैसे जैसे गर्मी बढ़ती जा रही है वैसे मुंह के छालों और पेट की गर्मी से भी लोग परेशान हो रहे हैं। तो आज मैं बनाऊंगी bel ka sharbat. Bel ka sharbat पीने से पेट में ठंडक बनी रहती है और मुंह के छालों में भी राहत मिलती है। इसमें विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है जो हमारे इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है। और तो और bel ka sharbat खून को भी साफ़ करने का काम करता है। तो चलो बनाते हैं bel ka sharbat. बेल को मैंने अच्छे से धोकर पोंछ लिया और अब इसकी करनी है पिटाई। हाँ जी, इसको काटना नहीं है, इसको बेलने से हल्का हल्का ठोकेंगे तो ये छिलका अपने आप उतर जाएगा और इसमें से बहुत ही सुगंधित और स्वादिष्ट गूदा निकलेगा। बहुत ही आसानी से ऊपर का ये छिलका निकल जाता है और इसके साथ जो गूदा लगा होता है वो चम्मच की सहायता से या हाथ धोकर आप उंगलियों की सहायता से भी निकाल सकते हैं। जैसे जैसे इसका ऊपर का छिलका उतार रही हूँ, इसमें से इतनी बढ़िया खुशबू आ रही है जैसे बहुत सारे फूलों को इकट्ठा कहीं जमा कर दिया है। और ये बहुत ही निराली खुशबू है, मन करता है इसको सूंघते ही जाओ। अगर ये फल इतना सुगंधित है तो इसका जूस कितना अच्छा होगा और कितना स्वादिष्ट होगा। सच कह रही हूँ, एक बार इस तरह से तोड़ के इसकी खुशबू लेके देखो, मतलब आनंद आ जाएगा, इतनी अच्छी इसकी खुशबू है। जूस से पहले इसकी खुशबू ने मेरा मन मोह लिया। और अब हाथ की सहायता से मैं इसके गूदे को एक बर्तन में इकट्ठा कर लूँगी। हालांकि ये गूदा बहुत नरम है, कई बारी बेल में से बहुत ही सख्त गूदा निकलता है, लेकिन ये बहुत ही फ्रेश बेल है। अब इस गूदे को अलग-अलग थोड़ा सा कर दूंगी जिससे कि इसका जूस बनाने में ज़्यादा मुश्किल नहीं हो। एक बेल के फल में इतना सारा गूदा निकल आता है कि आठ दस गिलास तो आराम से बन जाते हैं, क्योंकि ये जूस बहुत गाढ़ा होता है तो इसमें पानी भी मिलाना पड़ता है। तो ये देखो इतना सारा गूदा निकला है। अब मैं इसमें मिलाऊंगी ठंडा पानी, और ठंडा पानी इतना मिलाना है जिसमें ये गूदा अच्छे से भीग जाए। और इसको पंद्रह मिनट के लिए मैं ढक के रख दूंगी। खरबूजे की तरह इस बेल के फल में भी बीज होते हैं, इसलिए इसको मिक्सी में नहीं पीसा जाता क्योंकि इसके बीज कड़वे होते हैं। अगर ये बीज साथ में पिस जाएं तो शरबत कड़वा हो जाता है। वैसे में इसमें हल्का कड़वापन होता है, लेकिन वो पीने से इतना मुंह स्वादिष्ट हो जाता है, जैसे करेले का कड़वापन होता है ना कि खाने के बाद मीठा मीठा लगता है, इसमें बहुत हल्का सा कड़वापन होता है, लेकिन बहुत ही स्वादिष्ट जूस बनता है। पंद्रह मिनट के बाद अब ये देखो कितना नरम हो गया है। अब मैं इसको छलनी से छान कर इस गूदे को अलग कर लूँगी। हाथ से या आलू मैश करने वाले मैशर से भी आप गूदे को अलग कर सकते हो। बस हाथ हल्का रखना है जिससे कि बीज बीच में पिसने नहीं चाहिए, नहीं तो जूस कड़वा हो जाएगा। तो हल्के हल्के मैशर को दबाते हुए इसका जो सूखा हुआ पार्ट है और जो बीज हैं वो मैंने अलग कर लिए हैं और बहुत ही आसानी से ये गूदा अलग हो रहा है। और ये देखो कितना अच्छा बेल का गूदा निकल कर तैयार है। और अब बनाते हैं शरबत। एक गिलास में जितनी बर्फ़ आपको चाहिए उतनी बर्फ़ पहले आप डाल लीजिए। उसके बाद थोड़ा सा काला नमक, थोड़ा सा भुना हुआ जीरा, थोड़ी सी पुदीने की पत्ती और उसके बाद नींबू निचोड़ लेना है। और उसके बाद दो तीन बड़े चम्मच बेल के शरबत के या जो गूदा हमने निकाला है वो डाल के अच्छे से मिलाएंगे। जब ये सब चीज़ अच्छे से मिल जाएगी तो इसके अंदर थोड़ा सा ठंडा पानी डालेंगे, क्योंकि बेल का गूदा बहुत ही गाढ़ा होता है और पीने में थोड़ा सा अच्छा नहीं लगता, इसलिए इसमें ठंडा पानी मिलाएंगे। और फिर उसके बाद लास्ट में एक चम्मच बेल का जो गूदा निकाला है वो मिलाएंगे और ऊपर से पुदीने की पत्ती। और ये तैयार हो गया बेल का स्वादिष्ट शरबत, जो कि पेट को ठंडक देगा और बहुत सी बीमारियों को दूर भगाएगा। तो इस तरह मैंने तीन चार गिलास बेल का शरबत भर के तैयार कर लिए। एक तो बेल का जो शरबत है वो ठंडक देता है, ऊपर से भुना हुआ जीरा, काला नमक और पुदीने की पत्तियाँ, ये भी गर्मी में राहत देने वाली होती हैं। तो ये जूस कितना लाभकारी होगा ये आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो डेली सुबह या दोपहर को इस जूस का सेवन ज़रूर करिए और रात के समय थोड़ा सा इसको अवॉइड कीजिए, क्योंकि इसकी तासीर ठंडी होती है और नज़ला जुकाम होने का भय बना रहता है। तो साथियों, ये बेल का स्वादिष्ट शरबत एंजॉय करते हैं और मेरी ये बेल के शरबत की वीडियो आपको कैसी लगी, ये रेसिपी कैसी लगी, मेरे को ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो इसे लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो आओ एंजॉय करते हैं बेल का शरबत।
वाह, इसकी खुशबू और इसका स्वाद सच में एकदम अलग है। मतलब ऐसा फ्रूट है जिसको कि हमने पहले बहुत कम चखा होता है, तो ऐसे लगता है जैसे बहुत सारे फल और फूल इकट्ठे आ गए हों इस जूस में।